माता दी दोस्तों, मैं Reetu Shukla आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए मटर पनीर की बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। ऐसे तो मटर पनीर आपने बहुत बार बना के खाया होगा, पर एक बार मेरे तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए इसकी रेसिपी हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है। अब हम इसमें तेल डालेंगे। आप अपने पसंद के किसी भी तेल में इसे बना सकते हैं। मैंने सरसों का तेल डाला है। अब मैं इसमें जीरा डालूंगी। मैंने एक छोटी चम्मच जीरा डाला है इसमें। अब हम जीरा को थोड़ा सा चटकने देंगे। ये मैं हींग डाल रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये जो हमने तीन चार प्याज काटी थी और तीन चार टमाटर, उसे हम पहले भून लेंगे। ये मैंने चार प्याज डाली है इसमें। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है दोस्तों, बस थोड़ा सॉफ्ट करना है। इसमें चार प्याज और चार टमाटर है। इसे हम थोड़ा सा भुनेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसमें मैंने आठ दस लहसुन की कलियां, चार पांच हरी मिर्च और अदरक डाले हैं। लहसुन, अदरक और मिर्च आपको गैस बंद करने के बाद डालनी है, उसे हमें पकाना नहीं है। अब इन सबको हम एक जार में निकाल कर अच्छी तरीके से एक पेस्ट तैयार करेंगे, बहुत चिकना सा। ये मैं इसमें घी डाल रही हूँ दोस्तों। ये मैंने एक चम्मच घी डाली है। अब हम मैं इसमें सरसों का तेल मिलाऊंगी। आप घी की जगह बटर भी डाल सकते हैं। ये मैंने दो तेज पत्ते डाले हैं इसमें। अब हम इन्हें हल्का सा पकाएंगे और हमने जो पेस्ट तैयार किया था वो हम इसमें डायरेक्ट डाल देंगे। हम इसमें प्याज व्याज कटा हुआ कुछ भी नहीं डालेंगे दोस्तों, क्योंकि हमें बहुत चिकना पेस्ट बनाना है इसका। तो हमने प्याज व्याज जो पीसा है बस उसी को हमें डालना है। ये देखिए दोस्तों, ये मैं धनिया पाउडर दो छोटे चम्मच डाल रही हूँ। इसमें बहुत सारे मसाले नहीं जाएंगे। ये मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी डाली है। ये काश्मीरी लाल मिर्च मैं कलर के लिए डाल रही हूँ। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा भुन गया है। अब हम इसमें मटर मिला देंगे। हमें मटर को भी इसके साथ अच्छी तरीके से भुनना है जब तक कि पूरी कढ़ाई को ना छोड़ दे। ये देखिए दोस्तों, आप अपने स्वाद के अनुसार से नमक डालिएगा। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है और आगे फैमिली और फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। देखिए, इसने पूरा तेल छोड़ दिया, कढ़ाई छोड़ दी है। अब हम इसमें पनीर डालेंगे। ये मैंने पनीर डाल दी इसमें। इस तरीके से आप मटर पनीर की सब्जी बनाकर खाइएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। बिल्कुल ढाबे स्टाइल की थी।
ये देखिए दोस्तों, आप पानी अपने स्वाद के जितना आपको रखना होगा ढीला टाइट उस तरीके से पानी डालिएगा। मैंने ज़्यादा ग्रेवी नहीं लगाई थी, अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद हो तो आप ज़्यादा पानी डाल दीजिएगा। देखिए दोस्तों, अब हम इसे अच्छे तरीके से पकाएंगे। ये मैंने गरम मसाला इसमें डाला है। ये देखिए दोस्तों, अच्छी तरीके से पक चुका है। आइए अब हम इसे सर्व करते हैं। ये मैंने एक माटी की हांडी में इसे सर्व किया है। ये दोस्तों देखने में भी बहुत अच्छा था और खाने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाकर देखिएगा, बहुत कम मसालों के साथ में तैयार होती है सब्जी। दोस्तों हमारे चैनल पर भी बहुत सारे वीडियो, आप जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा। अगर आपको कोई वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके बताइएगा। आगे किसी और वीडियो के साथ आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। जय माता दी दोस्तों।